Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mamta Maths Tutorial। और आज टेंथ क्लास में लेक्चर 15 है। हमने चैप्टर 6 स्टार्ट कर रहा था, रखा था Triangles, त्रिभुज, और आज हम करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट Theorem। तीन थ्योरम्स करने वाले हैं और तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आप थ्योरम्स जरूर कीजिएगा। एग्जाम में एक क्वेश्चन Theorem से आता है और इसका ऑप्शन में भी नहीं होता, और में भी कुछ नहीं होता क्वेश्चन, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट Theorem है। तो देखिए आज की फर्स्ट Theorem क्या है। If a perpendicular is drawn from the vertex of the right angle of a right angle triangle to the hypotenuse, then triangles on both sides of the perpendicular are similar to whole triangle and to each other. ये क्या कह रहा है देखिए, यदि किसी समकोण त्रिभुज में समकोण वाले शीर्ष से, ठीक है, जहां जहां पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, इस ट्रायंगल ए बी सी में एंगल बी 90 का है, 90 से एक परपेंडिकुलर डाला है सामने वाली साइड यानी कि हाइपोटेन्यूज कर्ण पे, तो अब ये दो ट्रायंगल जो बनी ना दोनों साइड, ये ट्रायंगल भी पूरी के सिमिलर होगी, इधर वाली ट्रायंगल भी पूरी के सिमिलर होगी, और दोनों आपस में भी क्या होंगी, सिमिलर होंगी। हमें ये तीन चीजें प्रूव करनी है। क्या क्या प्रूव करनी है? Triangle A B D is similar to triangle A B C. Second में triangle B D C similar to triangle A B C, और थर्ड में triangle A B D similar triangle B D C. कि ये त्रिभुज पूरी त्रिभुज के समरूप है, दूसरी वाली त्रिभुज भी पूरी त्रिभुज के समरूप है, और दोनों आपस में भी क्या है, समरूप हैं, सिमिलर हैं। तो देखिए इसका प्रूफ, सबसे पहले गिवन सॉल्यूशन कैसे करते हैं, गिवन दिया है, जो भी स्टेटमेंट आपको नजर आता है गिवन वही लिख दीजिए, सारा दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, ए बी सी एक ट्रायंगल है जिसका एंगल बी 90 डिग्री का है और बी डी परपेंडिकुलर क्या है, ए सी पे है। सेकंड सिद्ध करना है हमें, प्रूव क्या करनी है, हमें ये तीन चीजें प्रूव करनी है, ठीक है। अब प्रूफ करते हैं। प्रूफ देखिए, प्रमाण या उपपत्ति आपको जो सही लगे लिख सकते हैं। देखिए फर्स्ट पार्ट पहले प्रूव करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हमने इन दोनों Triangles को क्या करना है, सिमिलर करना है, समरूप करना है। तो इन दोनों ही Triangles में देखते हैं सिमिलरिटी की कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई होती है। अगर आपने पिछले लेक्चर्स ध्यान से देखे होंगे तो हमने कौन कौन सी प्रॉपर्टीज डिस्कस कर ली है। एस एस एस, दोनों त्रिभुजों की कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो सेम होना चाहिए, तीनों साइड्स का। एस एस ए एस, दो साइड्स का तो रेशियो इक्वल हो और उनके बीच का एंगल बराबर हो। एंगल एंगल एंगल, दोनों साइड्स के तीनों ही कोण आपस में बराबर हो और एंगल एंगल, या फिर दोनों त्रिभुजों के दो एंगल बराबर हो। इन चारों में से यहाँ हमारी कौन सी कंडीशन लगती है देखते हैं। In triangle A B D and triangle A B C, इस छोटी त्रिभुज में और पूरी त्रिभुज में ध्यान से देखिए क्या है। एंगल ए, ये वाला कोण दोनों में ही है, ए इसमें है, ए इसमें है। Angle A equal to angle A, reason क्या हो जाएगा आपके पास, कॉमन है, उभयनिष्ठ। एक एंगल मिल गया हमें। अब इस छोटे ट्रायंगल में ये भी तो एंगल 90 का है, एंगल 1, और बड़ी वाले ट्रायंगल में angle B, angle 1 equal to angle B equal to 90 degree. हमें मिल गए दो एंगल, तो हमारी कौन सी प्रॉपर्टी लगी, by A A similarity criteria, कोण कोण समरूपता नियम से, कोण कोण समरूपता नियम से, नियम से या कसौटी से हमारे Triangles क्या आ गई, ए बी डी सिमिलर आ गई ट्रायंगल ए बी सी के। सिमिलरिटी प्रूव करना बिल्कुल आसान है, जस्ट हमें दो एंगल इक्वल मिलते जा गए और हमने क्या कर दिया इसको सिमिलर। सेकंड पार्ट में देखिए, सेकंड पार्ट में कौन से ट्रायंगल है, triangle B D C and triangle A B C. अब इन दोनों में ढूंढिए, बी डी सी में और पूरी ए बी सी में, इस बार कौन सा कॉमन एंगल है, C. Angle C equal to angle C, common उभयनिष्ठ। और दूसरी चीज इधर इसको नाम दे दें एंगल 2, इस ट्रायंगल में एंगल 2 90 डिग्री का है और पूरे ट्रायंगल में एंगल बी 90 डिग्री का है। Angle 2 equal to angle B equal to 90 degree. दो एंगल इक्वल मिल गए तो by angle angle similarity criteria से ये Triangles भी क्या हो गए आपके पास, सिमिलर होगी। थर्ड पार्ट देखिए, थर्ड पार्ट में क्या है कि ये दोनों आपस में ही सिमिलर हैं। फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट से थर्ड पार्ट हमारा ऑटोमेटिक क्लियर हो जाता है। कैसे, triangle A B D similar to triangle A B C, triangle B D C similar to triangle A B C, इसको नाम दीजिए वन, इधर नाम दीजिए टू। फ्रॉम वन एंड टू, इन दोनों को ध्यान से देखेंगे तो हमारा थर्ड पार्ट प्रूव हो रहा है A B D is similar to triangle B D C. कैसे देखिए, ए बी डी किसके सिमिलर है, ए बी सी के, और ये ट्रायंगल भी किसके सिमिलर है, ए बी सी के। दोनों एक ही ट्रायंगल के सिमिलर हैं, मतलब दोनों आपस में सिमिलर हैं। दोबारा देखिए हमने क्वेश्चन कैसे किया, हमें इन दोनों Triangles को सिमिलर करना था, हमने कॉमन चीजें ढूंढी, दो एंगल हमें कॉमन मिल गए, एंगल एंगल सिमिलरिटी क्राइटेरिया से ट्रायंगल हमारी सिमिलर होगी। सेकंड पार्ट में भी हमें दो Triangles को सिमिलर करना था, हमने कॉमन चीजें ढूंढी, दो एंगल कॉमन मिल गए, तो एंगल एंगल सिमिलरिटी क्राइटेरिया से ये ट्रायंगल भी हमारी क्या होगी है, सिमिलर। थर्ड पार्ट, दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर, दोनों ही ट्रायंगल किसी एक पर्टिकुलर ट्रायंगल के सिमिलर हैं, समरूप हैं, मतलब दोनों आपस में भी सिमिलर हो गए। ये Theorem 1 थी, अब Theorem 2 देखिए। हाँ स्टूडेंट, सेकंड Theorem देखिए क्या है सेकंड Theorem की statement. In a right triangle, एक समकोण त्रिभुज में the square of the hypotenuse, कर्ण का वर्ग is equal to the sum of square of other two side, बाकी दोनों भुजाओं के वर्गों के जोड़ के बराबर होता है। अगर स्टेटमेंट को ध्यान से देखें तो ये हमारी कौन सी Theorem की स्टेटमेंट है, ये पाइथागोरस Theorem है, जिसका रिजल्ट हम अपने क्वेश्चंस को सॉल्व करने में करते आए हैं। आज देखेंगे इस Theorem का प्रूफ के रिजल्ट आया कैसे हमारे पास। सॉल्यूशन देखिए, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, गिवन दिया है, जो भी आपको समझ में आता है स्टेटमेंट में जो भी हमें दिया हुआ है वो सारा यहाँ लिखना है। और वैसे एक्चुअली हमें दिया क्या हुआ है, हमें एक ट्रायंगल, एक त्रिभुज दे रखी है ए बी सी, जिसमें क्या है, एंगल बी क्या है, 90 डिग्री का है, हमें सिर्फ इतना दे रखा है। टू प्रूव, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, सिद्ध क्या करना है हमें कि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज क्या होती है, 90 डिग्री के सामने वाली साइड, ये अभी हम कंस्ट्रक्शन करेंगे, ये हमें दी नहीं हुई है, ठीक है, हमें सिर्फ इतना ही है। तभी हमने क्या दिया है, दिया क्या हुआ हमें, हमें दी हुई है एक ट्राइंगल ए बी सी दी हुई है। हमें सिद्ध क्या करना है, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज क्या होती है, 90 डिग्री के सामने वाली साइड, ए सी का स्क्वायर किसके इक्वल है, बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम के बराबर, equal to A B square plus B C square, इसका स्क्वायर इक्वल टू दोनों का स्क्वायर का सम, ये हमें प्रूफ करना है। अब कंस्ट्रक्शन करेंगे हम, रचना। रचना में करेंगे हम क्या कि हम एक परपेंडिकुलर डालेंगे बी डी परपेंडिकुलर किसके ऊपर? ए सी के ऊपर। ये काम हम किसमें करेंगे? कंस्ट्रक्शन में करेंगे, रचना में करेंगे, क्योंकि ऐसा हमें स्टेटमेंट में नहीं दे रखा था। अब प्रूफ, उपपत्ति देखिए। अगर हम ध्यान से देखें तो ये हमारी फिगर वही है जो हमने Theorem 1 में बनाई थी। Theorem 1 में हमने क्या रिजल्ट किया था कि अगर किसी समकोण त्रिभुज में 90 डिग्री वाले वर्टेक्स से, शीर्ष से सामने वाले हाइपोटेन्यूज पे अगर परपेंडिकुलर डालें तो जो दो साइड, दो Triangles बनेंगी वो आपस में भी समरूप होंगी और बड़ी वाली पूरी वाले त्रिभुज के भी क्या होंगे, समरूप होंगे। अब इस Theorem में हम उस Theorem का रिजल्ट लगाएंगे। कौन सी Theorem हमारी सिमिलर थी? ट्रायंगल, कौन सी ट्रायंगल हमारी सिमिलर थी? ए डी बी किसके सिमिलर थी? पूरी ट्रायंगल किसके? ए बी सी के लिए। रीजन क्या लिखोगे? यहाँ पे आप Theorem 1 की स्टेटमेंट लिख देंगे कि इस वजह से ये ट्रायंगल कंप्लीट ट्रायंगल के क्या है, सिमिलर है। और जब Triangles आपस में सिमिलर हैं मतलब इनकी कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशो, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर है। तो ए डी बी में हम कौन सी साइड लेंगे? ए डी हमने बेस लिया, बड़ी वाले ट्रायंगल का बेस हमने क्या लिया? ए बी। किसके इक्वल हो जाएगा? छोटी वाले ट्रायंगल में हाइपोटेन्यूज देखिए 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या है? ए बी, और बड़ी वाले ट्रायंगल में 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या है? ए सी। ये हम इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हमने साइड्स कॉरस्पॉन्डिंग लेनी है, ऐसे नहीं मर्जी से कोई भी ले लिए, नहीं, एक का हाइपोटेन्यूज ले रहे हैं, कर्ण ले रहे हैं, तो दूसरे का कर्ण ही लेना है हमने। क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, ए बी स्क्वायर, इन दोनों की गुणा किसके इक्वल हो जाएगी? ए डी इंटू ए सी के। इसे इक्वेशन 1 नाम दीजिए। ये तो हमने कहा था कि ए डी भी पूरी के सिमिलर है, अब इधर वाली भी तो सिमिलर है, B D C. Triangle B D C is similar to triangle A B C. क्यों सिमिलर है? अगेन हम Theorem 1 की स्टेटमेंट लिख देंगे क्योंकि हमने ये प्रूफ किया हुआ है, इसलिए ट्रायंगल क्या है आपस में सिमिलर है। आप चाहो तो अगर प्रूफ अगर नहीं लिख पा रहे तो आप इनको पहले सिमिलर दिखा भी सकते हो, इन दोनों Triangles को पहले सिमिलर दिखा भी सकते हो फर्स्ट Theorem के प्रूफ वाला, कि इन दोनों में हमने दो एंगल्स इक्वल ढूंढ दिए इसलिए ये सिमिलर हैं, सिमिलर हैं तो इनकी साइड्स क्या हैं, रेशियो में है, वो काम भी हो सकता है। अब सिमिलर है तो इनकी साइड्स देखिए, बीडीसी का हम बेस लेते हैं डीसी और बड़ी वाले ट्रायंगल का भी हम बेस लेते हैं बीसी।
छोटी वाले ट्रायंगल में 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या है? BC, और बड़ी वाले ट्रायंगल में 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या है? AC। इन रेशियोज, इन रेशियोज को लेते हुए बहुत ध्यान में रखना है। अब इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए, BC into BC, BC का स्क्वायर, और ये क्या बनेगा? DC into AC। ये क्या आ गया आपके पास? इक्वेशन 2। अब हमने क्या करना है, देखो हमारे पास ए बी का स्क्वायर आ गया, बी सी का स्क्वायर आ गया। अगर हम प्रूफ में देखें तो हमें इन दोनों का ऐड करना है, तो वही काम हम करेंगे, एडिंग 1 एंड 2, समीकरण 1 और समीकरण 2 को जोड़ने पर। जब हम जोड़ेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में लेफ्ट हैंड साइड जुड़ेंगी और राइट हैंड साइड में right hand side. A B square plus B C square, इधर क्या है? A D into A C plus D C into A C. ध्यान से देखें तो ए सी दोनों में क्या है? कॉमन है, तो ए सी को कॉमन ले लिया, अंदर क्या बचा? A D plus D C. और ध्यान से हमें देखें तो क्या है, ए डी और डी सी को जोड़े तो क्या साइड बनती है? ए सी ही बनती है, तो ए सी इंटू में ए सी, ए सी का स्क्वायर। तो हमारा क्या प्रूफ आ गया? A B square plus B C square equal to A C square. यही हमें प्रूव करना था। ध्यान से देखिएगा, जब आप ये रेशियो लेते हो इन रेशियो में जरूर ध्यान रखिएगा। हम हर बार क्या ले रहे हैं, हमारी ए बी का स्क्वायर आ रहा है, बी सी का स्क्वायर आ रहा है, पर इधर हम कौन सी साइड ले रहे हैं, दोनों का बेस लेंगे। एक बार बेस लेंगे और फिर इनका हाइपोटेन्यूज लेंगे। देखिए क्वेश्चन में क्या था, गिवन हमें ट्रायंगल दी हुई है एबीसी जिसमें एंगल बी 90 डिग्री का है। टू प्रूव में हमें ये चीज प्रूव करनी है क्या, कि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के सम के बराबर है। कंस्ट्रक्शन हमने रचना क्या की, हमने परपेंडिकुलर डाला अपनी तरफ से, और ये हमें पता है Theorem 1 से कि ये छोटी वाली ट्रायंगल एडीबी कंप्लीट ट्रायंगल के सिमिलर है, उधर वाली ट्रायंगल बीडीसी कंप्लीट ट्रायंगल के सिमिलर है। क्योंकि सिमिलर है तो इनके हमने कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो, संगत भुजाओं का अनुपात बराबर किया, क्रॉस मल्टीप्लाई करके दो इक्वेशन आई, फिर दोनों इक्वेशंस को हमने ऐड कर दिया और जो प्रूफ करना था हमारा प्रूफ आ गया। तो ये था आपकी पाइथागोरस Theorem का प्रूफ। अब नेक्स्ट Theorem देखिए। हाँ जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट Theorem देखिए। Third, in a triangle if the square of one side is equal to the sum of the squares of other two sides, then the angle opposite to the first side is the right triangle.
अगर किसी त्रिभुज की एक भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर है तो पहली भुजा का सम्मुख कोण बराबर होता है। अगर आप ध्यान से देखें तो ये पाइथागोरस Theorem का कन्वर्स है, उसका विलोम है। उसमें हमें क्या दिया हुआ था, एंगल 90 डिग्री का दिया हुआ था। हमें Theorem प्रूव करनी थी कि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर बाकी दोनों स्क्वायर के साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है। अब हमें हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज नहीं कहेंगे क्योंकि अभी एंगल नहीं पता 90 डिग्री का, कि एक भुजा का वर्ग बाकी दोनों भुजाओं के वर्गों के जोड़ के बराबर है, तो ये बताना है कि इस पहली वाली भुजा जिसका वर्ग बाकी दोनों के जोड़ के बराबर है उसके सामने वाला कोण 90 डिग्री का पता है, 90 डिग्री का होगा, ये हमें देखना है। सॉल्यूशन देखिए, गिवन दिया है, हमें दिया क्या हुआ है कि एक भुजा का वर्ग बाकी दोनों भुजाओं के वर्गों के जोड़ के बराबर है, कि, अ, square of one side, square of one side equal to the sum of the square of other two sides. Obviously सबसे बड़ी वाली साइड का स्क्वायर इक्वल होगा, तो अगर हम फिगर से देखें तो क्या, क्या गिवन हमें, ए सी का square equal to A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। हमें ये दिया हुआ है कि ट्रायंगल ए बी सी में, in triangle A B C में, ट्रायंगल ए बी सी में हमें क्या गिवन है, ए सी का square equal to A B square plus B C square. To prove, सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, हमें सिद्ध क्या करना है, प्रूव क्या करना है कि क्या है कि जो इस भुजा के सामने वाला कोण, ए सी के सामने वाला कोण क्या है, बी, एंगल बी समकोण है, राइट एंगल है 90 डिग्री का, हमें ये प्रूव करना है। तो हमने कंस्ट्रक्शन करी, रचना करी हमने, कैसी रचना करी कि हमने एक ट्रायंगल ऐसी बनाई कि जिसमें ए बी के बराबर ही साइड ली हमने पी क्यू और बी सी के बराबर ही साइड ली हमने क्यू आर और साथ में एंगल क्यू हमने लिया 90 डिग्री का। ठीक है, हमने अपनी तरफ से रचना की कि हमने पी क्यू आर एक ट्रायंगल की रचना की जिसमें ए बी के इक्वल पी क्यू है, बी सी के इक्वल आर क्यू है, बट साथ में एक चीज एक्स्ट्रा कि एंगल क्यू कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का। ट्रायंगल पी क्यू आर बनाई जिसमें ए बी पी क्यू के बराबर, बी सी आर क्यू के बराबर और एंगल क्यू किस डिग्री का है, 90 डिग्री का। प्रूफ देखिएगा ध्यान से।
In triangle P Q R, P Q R में एंगल क्यू कितने डिग्री का है? 90 डिग्री का है। एंगल जब 90 डिग्री का है तो हम कौन सी Theorem लगा सकते हैं? पाइथागोरस Theorem हम लगा सकते हैं, तो इसमें हम पाइथागोरस Theorem लगाएंगे। क्या? पी आर का square equal to P Q का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर बाय पाइथागोरस Theorem. आप चाहो तो यहाँ इसकी स्टेटमेंट भी लिख सकते हो पाइथागोरस प्रमेय से, वरना इस प्रमेय को हम डायरेक्ट भी नेम से भी यूज कर सकते हैं। आप लिख सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय से, क्योंकि ये ट्रायंगल ऐसी है जिसमें एक एंगल क्या है 90 डिग्री का है, और जब एंगल 90 डिग्री का है तो हमें हाइपोटेन्यूज पता लग जाता है, हमें कर्ण पता होता है। तो हमने हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर क्या कर दिया, बाकी दोनों साइड्स के स्क्वायर के बराबर कर दिया। अब जब प्रूफ हमें करना है तो ऑब्वियसली हम गिवन का यूज करेंगे। हमें दिया क्या हुआ है, देखो दिया हुआ पी क्यू, पी क्यू किसके बराबर है, ए बी के, तो पी क्यू की जगह क्या लिख दो, A B. Q R, Q R किसके बराबर है, बी सी के, तो क्यू आर की जगह बी सी लिख दीजिए। ये आ गया इक्वेशन 1। पर हमें एक चीज गिवन दी भी हुई है, हमें दिया क्या हुआ है, A C square equal to A B square plus B C square. ये हमें इक्वेशन 2 क्या है, गिवन है। अब ध्यान से देखो, पी आर का स्क्वायर भी A B square plus B C के स्क्वायर, ए सी का स्क्वायर भी इन दोनों के बराबर, मतलब जब right and left, right hand side बराबर है तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होगी। पी आर का स्क्वायर किसके इक्वल आ गया, ए सी का स्क्वायर के लिए। जब किसी टर्म का स्क्वायर बराबर है मतलब वो दोनों आपस में भी बराबर है। हमारा रिजल्ट क्या आ गया कि जो तीसरी साइड थी ना पी आर, वो भी किसके बराबर आ गई, ए सी के बराबर आ गई। अब इन दोनों Triangles को देखिए, in triangle A B C and triangle P Q R, A B किसके इक्वल थी, पी क्यू के। हमने कंस्ट्रक्शन ही ऐसी की थी, हमने रचना ही ऐसी की थी। बी सी किसके इक्वल है, आर क्यू के, ये भी कंस्ट्रक्शन से, ये भी हमने रचना से की थी। और तीसरी साइड हमारी सी या ए सी किसके इक्वल आ गई, पी आर के, ये हमने प्रूव्ड, प्रूव किया, हमने सिद्ध किया है। तो तीनों ही साइड्स बराबर हैं, और जब साइड्स बराबर होती हैं तो हमारी कौन सी कंडीशन लगती है, S S S congruency condition लगेगी। यहाँ पे सिमिलरिटी कंडीशन मत लगा दीजिएगा। सिमिलरिटी में क्या होती है, रेशियोज बराबर होते हैं, अनुपात बराबर होते हैं। यहाँ पे पूरी भुजाएं बराबर हैं, तो कौन सी हो गया, यहाँ पे हम, अ, कॉन्ग्रुएंसी कंडीशन लगाएंगे, समरूपता, स-, सर्वांग समता, सॉरी सर्वांग समता की स्थिति, भुजा भुजा भुजा, सर्वांग समता नियम से, सर्वांग समता नियम से ये Triangles क्या होगी आपके पास? कॉन्ग्रुएंट होगी। Triangle A B C is congruent to triangle P Q R के। ठीक है, कॉन्ग्रुएंट का सिंबल है ये, सर्वांगसम का निशान है। सर्वांगसम होगी, सर्वांग समान हो गए, मतलब सारे एंगल भी बराबर हो गए। तो हम यहाँ से क्या कह सकते हैं, angle B equal to angle Q. इन कंडीशंस को क्या नाम देते थे हम, सी पी सी टी से, corresponding parts of congruent triangle, सर्वांगसम त्रिभुजों के संगत भाग। सर्वांगसम ही हो गए तो कोण भी बराबर हो गए। हमारा बी किसके बराबर आ गया, कोण क्यू के, और एंगल क्यू की वैल्यू कितनी है, 90 डिग्री। कंस्ट्रक्शन से हमने रचना ही ऐसी की थी ना कि क्यू कितने डिग्री का था, 90 डिग्री से, और यहाँ से हमारा क्या आ गया, एंगल बी 90 डिग्री का है। और यही हमें क्या करना था, सिद्ध करना था। एक बार दोबारा देखिए इसको क्या कहा था, हमें दिया क्या हुआ था, एक ट्रायंगल दी हुई थी जिसमें AC का स्क्वायर किसके इक्वल था, A B square plus B C square के था। हमने सिद्ध क्या करना था कि इसमें जो एंगल बी है वो 90 डिग्री का है। हमने अपनी तरफ से कंस्ट्रक्शन की एक ट्रायंगल बनाई, A B side P Q के बराबर, बी सी आर क्यू के बराबर, बट उनका जो एंगल क्यू था वो हमने कितने डिग्री का लिया, 90 डिग्री का लिया। अब क्यों, क्योंकि इस ट्रायंगल में 90 डिग्री का है तो हम पाइथागोरस Theorem लगा सकते हैं। हमने पाइथागोरस Theorem का रिजल्ट लगाया, एक चीज हमें गिवन भी दी थी और वहां से क्या आ गई हमारी पी आर ए सी के बराबर आ गई। अब इन दोनों Triangles को तीनों ही साइड बराबर हैं तो कॉन्ग्रुएंट कर दिया, जैसे ही कॉन्ग्रुएंट कर दिया सारे एंगल बराबर हो गए, तो एंगल बी किसके बराबर आ गया, एंगल क्यू के। और एंगल क्यू कितने डिग्री का था, 90 डिग्री का, इसलिए बी भी कितने डिग्री का आ गया, 90 डिग्री का। ये था पाइथागोरस Theorem का कन्वर्स, उसका विलोम। अब एक क्वेश्चन एक्सरसाइज का और करिए। हाँ जी स्टूडेंट्स, एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, determine which of the them are sides of right triangle. अब कुछ एक आपको चार पार्ट हैं ये ट्रायंगल की तीन तीन साइड्स भुजाएं दे रखी हैं, आपने बतानी है कि कौन सी भुजाएं मिलके समकोण त्रिभुज बनाएंगी, राइट एंगल ट्रायंगल बनाएंगी, और फिर आपने हाइपोटेन्यूज कर्ण को भी बताना है। अगर राइट एंगल बनाती हैं तो फिर आपने बताना है कि कर्ण कितना है। दोबारा देख लिए, तीन तीन साइड्स दे रखी हैं Triangles की, ये बताना है कि क्या ये ट्रायंगल समकोण त्रिभुज बनाती हैं या नहीं बनाती हैं। बनाती हैं तो फिर हाइपोटेन्यूज की लेंथ बताइए, लंबाई बताइए, कर्ण की लंबाई बताइए। तो सॉल्यूशन देखिए कैसे है, हम वन बाय वन तीनों ही साइड्स का स्क्वायर करेंगे। फर्स्ट साइड क्या है, सेवन सेंटीमीटर का स्क्वायर कीजिए, seven centimetre into seven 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 centimetre, forty nine centimetre square. Second side twenty four, twenty four centimetre into twenty four centimetre, multiply करेंगे तो ये आएगा 576।
25 centimetre square, 25 centimetre, ये आएगा आपके पास 625 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमने देखना है कि क्या ये पाइथागोरस Theorem वाली स्टेटमेंट ट्रू हो रही है, क्या हमारे पास एक भुजा का वर्ग बाकी दोनों भुजाओं के वर्गों के जोड़ के बराबर आ रहा है। तो सबसे बड़े वाले को ही देख लीजिए, क्या 625 का स्क्वायर, क्या यानी कि इसका स्क्वायर इन दोनों के इक्वल आ रहा है, इन दोनों को सम को करें तो प्लस 49 सेंटीमीटर स्क्वायर, अगर इन दोनों को ऐड करें तो ये आता है, हाँ ये आता है। इसका मतलब क्या हो गया, 25 सेंटीमीटर का स्क्वायर इक्वल टू 24 सेंटीमीटर का स्क्वायर प्लस 7 सेंटीमीटर का स्क्वायर। एक भुजा का वर्ग बाकी दोनों भुजाओं के वर्गों के जोड़ के बराबर आ रहा है। The square of one side equal to the sum of the square of other two side. So they form a right angle triangle. So they form a right angle triangle. Right triangle कह दीजिए या राइट एंगल ट्रायंगल कह दीजिए, यानी कि क्या बनाती हैं, समकोण त्रिभुज बनाती हैं। और जब समकोण त्रिभुज बनाते हैं तो हमने क्या बताना था, hypotenuse, length of hypotenuse, length of hypotenuse, कर्ण की लंबाई बतानी थी। और हमें पता है किसी भी समकोण त्रिभुज में जो कर्ण होती है वो सबसे लंबी साइड होती है। तो फिर यहाँ पे सबसे लंबी वाली साइड हमारी क्या है, 25 सेंटीमीटर है। ठीक है, देखिए हमने क्या किया, तीनों साइड्स दे रखी थी, तीनों का स्क्वायर निकाला, क्या किसी एक का जोड़ बाकी दोनों को जोड़ के बराबर आ रहा है? ऑब्वियसली बड़ी वाली का जोड़ बाकी दोनों के जोड़ के बराबर आना चाहिए, यहाँ पे आ रहा था तो हमने इनको स्क्वायर की फॉर्म में लिखा, क्या आ गया कि एक साइड का स्क्वायर बाकी दोनों साइड के स्क्वायर के बराबर है। और जब ये कंडीशन है तो हमें क्या पता है कि उसका कोण कितने डिग्री का होगा, 90 डिग्री का, मतलब ये क्या बनाएँगे, एक समकोण त्रिभुज बनाएँगे। और सबसे बड़ी वाली साइड क्या होगी आपके पास, फिर कर्ण होगी, हाइपोटेन्यूज होगी। सेकंड में देखिए जरा सॉल्यूशन, 3 सेंटीमीटर का स्क्वायर कीजिए, 3 सेंटीमीटर इंटू 3 सेंटीमीटर, ये क्या आ गया आपके पास, 9। 8 सेंटीमीटर को करेंगे स्क्वायर, वर्ग निकालेंगे, वर्ग का मतलब इसकी दो बार गुना, 6 सेंटीमीटर स्क्वायर, 6 सेंटीमीटर, 6, ये क्या आ जाएगा, 36 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या 64 सेंटीमीटर, बड़ा तो वही है, क्या 9 centimetre square plus 36 centimetre, इन दोनों को ऐड करें तो क्या 64 आता है, नहीं आता है। तो they do not form Right angled triangle, right angled triangle. ये समकोण त्रिभुज नहीं बनाती। ये भुजाएं भी लिख सकते हैं, समकोण त्रिभुज नहीं बनाती। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है ये। हर बार क्या कर रहे हैं हम, तीनों साइड्स का स्क्वायर करते हैं। अगर एक का सम बाकी दोनों के जोड़ के बराबर है तो राइट एंगल बनाता है, और अगर नहीं है तो नहीं बनाता है। जब नहीं बनाता है तो हमें आगे नहीं करना है, बनाता है तभी तो हम बता सकते हैं कि इसमें एंगल 90 डिग्री का, तभी तो हम बता सकते हैं फिर हाइपोटेन्यूज कौन सा है, कर्ण कौन सा है। नेक्स्ट देखिए, सेम पार्ट है, 50 सेंटीमीटर का स्क्वायर निकालेंगे, 50 सेंटीमीटर इंटू 50 सेंटीमीटर, 2500 सेंटीमीटर स्क्वायर। 80 का निकालेंगे, 80 सेंटीमीटर की दो बार गुना 6400 सेंटीमीटर स्क्वायर। और 100 की निकालेंगे, 100 सेंटीमीटर का स्क्वायर निकालेंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो क्या आ रहा है, 10,000 सेंटीमीटर स्क्वायर को ऐड करें, 10,000 सेंटीमीटर स्क्वायर बाकी दोनों को ऐड करें तो आ रहा है, इसको ऐड करेंगे तो ये नहीं आएगा। तो दिस, ये यहाँ क्या बनाते हैं, ये राइट एंगल ट्रायंगल समकोण त्रिभुज नहीं बनाते हैं, और जब नहीं बनाते हैं तो क्वेश्चन हमारा यही खत्म हो जाना है। ठीक है, फोर्थ पार्ट में देखिए सॉल्यूशन, 13 सेंटीमीटर है, दो बार पावर 2 है, मतलब इनकी दो बार मल्टीप्लाई। नेक्स्ट 12 सेंटीमीटर साइड है, 12 सेंटीमीटर की दो बार मल्टीप्लाई। नेक्स्ट 5 सेंटीमीटर है और 5 सेंटीमीटर की भी दो बार मल्टीप्लाई। क्या यहाँ पे सबसे बड़ी वाली साइड है ये बाकी दोनों के सम के बराबर आ रहा है? हाँ आ रहा है। इसको फिर स्क्वायर में चेंज कीजिए, ये 13 का स्क्वायर था, ये 12 का स्क्वायर था और ये 5 का स्क्वायर था। यहाँ पे क्या लिखेंगे, these form right angle triangle.
Right angled triangle. ये समकोण त्रिभुज बनाती हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक भुजा का वर्ग बाकी दोनों भुजाओं के वर्ग के बराबर है और ये हम प्रूफ कर चुके हैं। तो और हम जब राइट एंगल ट्रायंगल आ जाए फिर हमने क्या बतानी है, हमने लेंथ ऑफ हाइपोटेन्यूज बतानी है, सबसे लंबी वाली साइड बतानी है, वो क्या है हमारे पास 13 सेंटीमीटर, क्योंकि किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे लंबी वाली साइड उसका हाइपोटेन्यूज होता है। ये अपना था लेंथ ऑफ हाइपोटेन्यूज, कर्ण की लंबाई, तो जो सबसे लंबी वाली है वही क्या होती है आपकी कर्ण होती है। होप कि आपको आज का लेक्चर समझ में आया होगा और डिस्क्रिप्शन में इनके सॉल्यूशन लेना ना भूलें। आगे सिलेबस करने के लिए चैनल से जुड़े रहिए, इसे लाइक कीजिए, share कीजिए, subscribe कीजिए। Thank you.